Hare Krishna, Radhe Radhe. Welcome back to happy life with kanha ji, जिसकी आज की वीडियो में आप एक बार फिर से हैं मेरे यानी शिवानी के साथ। आज की वीडियो में हम kanha ji से जुड़ी एक भक्त कथा सुनेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं Laddugopal जी की भक्ति और उनकी कृपा की एक अनूठी कहानी। किसी शहर में मंगू नाम का एक व्यक्ति रहता था। मंगू माली का काम करता था। उसका काम इतना अच्छा था कि जिस कॉलोनी में वह काम करता था, आसपास के सभी लोग उसी से काम कराते। इन्हीं सब में से एक सेठ कीमती लाल जी का घर था। मंगू सेठ जी के बगीचों की देखभाल काफी समय से कर रहा था, लेकिन जब भी मंगू सेठ जी के पौधों की देखभाल करता, उनमें पानी देता, तो उसे जमीन के नीचे से कोई आवाज सुनाई देती। ऐसा लगता मानो जमीन के नीचे से कोई चीज बाहर आने की कोशिश कर रही हो। इस आवाज से मंगू डर जाता कि कहीं कोई जानवर जमीन के नीचे ना हो। एक दिन की बात है, सेठ जी किसी काम से बाहर गए हुए थे और मंगू रोजाना की तरह पौधों में पानी दे रहा था। इतने में फिर से जमीन के नीचे से उसे वही आवाज सुनाई दी। मंगू ने आवाज को अनसुना करते हुए आगे बढ़ गया, लेकिन आज वह आवाज बार-बार मंगू के ध्यान को अपनी ओर खींच रही थी। मंगू को लगा जैसे सचमुच कोई जमीन के नीचे फंस गया है और बाहर निकलना चाहता है। बहुत हिम्मत जुटाकर मंगू ने जमीन को खोदना शुरू किया। थोड़ी देर खोदने के बाद जमीन के नीचे से मंगू को Laddugopal जी का एक बहुत ही सुंदर सा विग्रह मिला। Laddugopal जी के विग्रह को मंगू ने हाथ में ले लिया और वह अचंभित रह गया। उसे महसूस हुआ जैसे Laddugopal जी का विग्रह गर्म है, उनका शरीर तप रहा है और उनका दिल जोरों से धड़क रहा है। Laddugopal जी के विग्रह को हाथों में लिए मंगू भागा भागा घर के अंदर गया और सेठानी के पास जाकर बोला, देखिए मालकिन, जमीन के नीचे से क्या मिला। कीमती लाल जी की पत्नी Laddugopal जी को देखकर सन्न रह गई। उसका रंग सफेद पड़ गया। बीते समय की कुछ बातें उसकी आंखों के सामने घूमने लगी। उसकी सास यानी सेठ जी की माताजी Laddugopal जी को बहुत मानती थी। रोज सुबह उन्हें उठाती, नहलाती, भोग लगाती, लाड़ लड़ाती और शाम को लोरी गाकर उन्हें सुलाती। मृत्यु के समय उन्होंने Laddugopal जी सेठ जी को देते हुए कहा, बेटा, मेरे kanha का ध्यान रखना, इन्हें कोई कष्ट मत होने देना। उस दिन से Laddugopal जी की सेवा की सारी जिम्मेदारी सेठानी पर आ गई। सेठ जी के दो बेटे थे और सेठानी उन दोनों से बहुत प्यार करती थी। सारा दिन उन्हीं के काम में लगी रहती। ऐसे में Laddugopal जी की सेवा करना उसे जरा भी नहीं भाता था। उसे लगता, अगर मैं सारा दिन Laddugopal जी की सेवा में ही लगी रहूंगी तो मेरे बच्चों की देखभाल कैसे कर पाऊंगी। एक दिन की बात है, सेठानी ने अपने मन की ये बात सेठ जी से कही, लेकिन सेठ जी अपने माता की अंतिम इच्छा को कैसे टाल सकते थे, सो उन्होंने इस पर कोई ध्यान नहीं दिया। बस फिर क्या था, एक दिन मौका पाकर सेठानी ने लड्डू गोपाल जी के विग्रह को अपने आंगन में दबा दिया और सेठ जी से कह दिया कि लड्डू गोपाल जी को कोई चुरा कर ले गया है। लड्डू गोपाल जी के चोरी होने की बात से सेठ जी को बहुत दुख हुआ, लेकिन अब वो बेचारे कर भी क्या सकते थे। मन मारकर ईश्वर की इच्छा जानकर रहने लगे। आज अचानक इन्हीं लड्डू गोपाल को फिर से अपने सामने देखकर सेठानी का तो जैसे पारा ही चढ़ गया। वह चिल्लाते हुए बोली, इन्हें क्यों निकाल लाया? इतनी मुश्किल से तो इनसे पीछा छुड़ाया था, ये फिर से आ गए। सेठानी के इस व्यवहार से मंगू बहुत हैरान था। डरते डरते उसने पूछा कि अब क्या करूं मालकिन इनका? सेठानी ने गुस्से से मंगू को देखते हुए कहा, ले जाओ इन्हें मेरी आंखों के सामने से और कल से काम पर मत आना। सेठानी ने मंगू को नौकरी से निकाल दिया और आसपास के सभी लोगों से भी कह दिया कि मंगू ने चोरी की, इसलिए मैंने उसे घर से निकाल दिया। तुम लोग भी निकाल दो, वरना वह तुम्हारे घर भी चोरी करेगा। उसे डर था कि कहीं मंगू सेठ जी को लड्डू गोपाल जी के जमीन में दबे होने की बात ना बता दे। उसकी बात मानकर आसपास के सभी लोगों ने भी मंगू को नौकरी से निकाल दिया। मायूस मंगू मिट्टी से सने लड्डू गोपाल जी को हाथों में लेकर अपने घर आ गया और रोते हुए उसने सारे दिन की सभी घटना अपनी पत्नी को बताई। मंगू की पत्नी ने उसे दिलासा देते हुए कहा, कोई बात नहीं, भगवान जो करते हैं अच्छे के लिए करते हैं। आज भगवान खुद चलकर हमारे घर आए हैं, इन पर भरोसा रखिए। मंगू की पत्नी ने लड्डू गोपाल जी के विग्रह को लिया, उनसे मिट्टी हटाई, उन्हें नहलाया, आसन लगाकर मंदिर में बैठा दिया। घर में थोड़ा सा गुड़ रखा था, सो उसने लड्डू गोपाल जी को दूध और गुड़ का भोग लगा दिया। लड्डू गोपाल जी के विग्रह पर जो मिट्टी लगी थी उसे मंगू की पत्नी ने अपने घर के आंगन में डाल दिया। मंगू की नौकरी चली गई थी और अब घर का खर्चा कैसे चलेगा, इसी चिंता में पता नहीं कब उसकी आंख लग गई। अगले दिन सुबह जब मंगू की आंख खुली तो पूरा घर एक अजीब सी खुशबू से महक रहा था। मंगू ने चारों ओर देखा, ढूंढा कि ये खुशबू कहाँ से आ रही है, लेकिन कुछ पता नहीं चला। बाहर आया तो देखा जिस जगह उसकी पत्नी ने लड्डू गोपाल जी के विग्रह से उतरी मिट्टी डाली थी, वहां बहुत ही सुंदर फूल खिले हैं।
इन फूलों की महक से न केवल मंगू का घर बल्कि पूरा मोहल्ला महक रहा था। मोहल्ले के लोगों द्वारा मंगू को पता चला कि ये बहुत ही दुर्लभ फूल हैं, इन्हें बाजार में बेचो तो बहुत महंगे बिकते हैं। मंगू ने इसे Laddugopal जी की कृपा, उन्हीं का चमत्कार माना और अंदर जाकर उनका धन्यवाद किया। कुछ फूल लेकर मंगू बाजार में बेचने गया तो सचमुच उसे काफी पैसे मिले। अब इस तरह के फूल रोजाना सुबह मंगू के आंगन में खिलने लगे और धीरे धीरे फूलों को बेचकर मंगू अमीर बनता चला गया। उसने एक बड़ा सा आलीशान घर ले लिया। ये सब शानो शौकत Laddugopal जी की कृपा के कारण ही थी। उन्हीं के कारण मंगू और उसकी पत्नी के जीवन में खुशहाली आई थी। इसके लिए वे दोनों Laddugopal जी का बारंबार धन्यवाद करते थे। इतना ही नहीं, Laddugopal जी को वे अपनी संतान मानने लगे थे और कहीं अपनी खुद की संतान के आ जाने पर उनका स्नेह, उनका समर्पण Laddugopal जी के प्रति कम ना हो जाए, इसी के लिए उन्होंने खुद की कोई संतान ना पैदा करने का निश्चय किया। उन दोनों के दिन ऐसे ही मजे में कट रहे थे। एक दिन की बात है, किसी ने दरवाजे पर आवाज लगाई। दोनों ने बाहर जाकर देखा तो एक बूढ़ी सी स्त्री घर के बाहर खड़ी थी जो बहुत दिनों से भूखी दिखाई दे रही थी। मंगू की पत्नी ने उसे बैठाया और खाना खिलाने लगी। तभी अचानक मंगू ने उस बूढ़ी स्त्री को पहचान लिया और बोला, अरे ये तो सेठ कीमती लाल जी की पत्नी है। उसने पूछा, मालकिन आपकी ये हालत कैसे हो गई? आपने मुझे पहचाना? मैं मंगू आपके यहाँ माली का काम करता था। अरे मंगू तुम, ये तुम्हारा घर है? उस स्त्री ने कहा। मंगू बोला, हाँ मालकिन, आपके आंगन से जो Laddugopal जी मुझे मिले थे उन्होंने ही अपनी कृपा मुझ पर की। उन्हीं की कृपा से मैं माली से फूलों का व्यापारी बन गया हूँ। लेकिन आपकी ये हालत कैसे हो गई? वह स्त्री बोली, मंगू मुझे मेरे ही कर्मों की सजा मिल रही है। तुम्हें झूठ बोलकर मैंने नौकरी से निकलवा दिया और जिन बेटों के प्यार में अंधे होकर मैंने जगत के पालनहार से नाता तोड़ दिया था, उन्हीं बेटों ने सेठ जी की मृत्यु के बाद मुझसे नाता तोड़ दिया, मुझे घर से निकाल दिया। यह सब मेरे ही कर्मों का फल है। इतना कहकर वह स्त्री जोर जोर से रोने लगी। मंगू बोला, मालकिन आप दुखी मत होइए, Laddugopal जी भी तो आपके बेटे ही हैं और ये घर उन्हीं का है। आज से आप अपने बेटे के घर में सुख से रहेंगी। कीमती लाल की पत्नी ने Laddugopal जी के सामने जाकर अपने किए की क्षमा मांगी और अब वह भी मंगू और उसकी पत्नी के साथ Laddugopal जी की सेवा करने लगी।
Happy life with kanha ji की आज की इस वीडियो में बस इतना ही। अगली वीडियो में जल्दी ही फिर से मिलेंगे, तब तक जुड़े रहिए happy life with kanha ji के साथ। हरे कृष्णा, राधे राधे।